किसान भाइयों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा प्याज की अपडेट के बारे में, क्योंकि दोस्तों नवंबर और दिसंबर महीने में कितनी महातेजी आएगी, महत्वपूर्ण महातेजी में कितना उछाल देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों अभी जो मंडियां हैं उनमें सात आठ दिन तक वो मंडियों में अवकाश है, तो उसके बाद जब अवकाश के बाद जब मंडियां खुलेंगी तो दोस्तों उनमें कितनी तेज़ी आएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको सारी जानकारी के साथ बताऊँगा। और दोस्तों आपसे अनुरोध है, अगर आप भी हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जितना विदेश से अपने इंडिया में प्याज आता था उस पर अभी रोक लगा दी गई है। और दोस्तों जब तक सात आठ दिन बाद जो मंडियां ओपन होंगी, जैसे ही मंडियां खुलेंगी तैसे ही दोस्तों जिन किसान भाइयों के खेत में पानी बारिश होने के कारण प्याज मंडियों तक नहीं आ पाया था, उन सभी किसान भाइयों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि उन्हें सात आठ दिन का टाइम मिल जाएगा और उनका जो प्याज है वो मंडियों में आ जाएगा। क्योंकि दोस्तों कल जैसे सैटरडे था तो सैटरडे हर एक मंडी में चार सौ पाँच सौ रुपये की जो उछाल देखने को मिली थी, जो तेज़ी देखने को मिली थी, उसी के साथ साथ दोस्तों एक नई अपडेट हमारे साथ और आई है। आप देख पा रहे हैं इस अपडेट में लिखा गया हुआ, किसानों को बीज खरीदने के लिए पक्का बिल भी नहीं दिया जा रहा है और ना ही उगाने की गारंटी दी जा रही है। जितने भी व्यापारी हैं वो किसान भाइयों को अगर बीज दे रहे हैं तो वो किसी की गारंटी नहीं ले रहे हैं। और प्याज के नाम पर किसानों को से जो खुलेआम लूट कर रहे हैं व्यापारी लोग, जितने जहाँ से किसान भाई प्याज खरीद रहे हैं, प्याज का जो बीज खरीद रहे हैं, प्याज के महंगे होने के साथ साथ जो प्याज का बीज है उस पर भी दोस्तों दो तीन हज़ार उनके जो जिस रेट में जो प्याज का बीज आता था उससे भी दुगने रुपए में किसान भाइयों को ही वो प्याज का बीज दे रहे हैं और उसकी कोई भी गारंटी नहीं ले रहे हैं कि ये उगेगा या नहीं उगेगा। तो दोस्तों इसी के साथ इसमें लिखा गया हुआ है, जितने तेज़ी से प्याज का भाव बढ़ रहा है उसी तेज़ी से प्याज के बीज के भी भाव बढ़ रहे हैं। तो दुकानदारों द्वारा किसानों को बीज के नाम पर खुलेआम लूट की जा रही है। तो दोस्तों ऐसे में ये अपडेट है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, बात करते हैं नवंबर और दिसंबर माह में क्या तेज़ी देखने को मिली। जी हाँ दोस्तों, नवंबर और दिसंबर माह में अब सभी किसान भाइयों के जो प्याज पे उस पर दाम उछाल देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों हर वर्ष यही होता है, जब नवंबर महीना दिसंबर आता है तो हमेशा दोस्तों प्याज में और नवंबर के एंड में और दिसंबर की शुरुआत महीने में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलती है। तो दोस्तों जैसे ही दीपावली के बाद जो मंडियां ओपन होंगी तो उन सभी किसान भाइयों की जो मंडियों का रेट है उनमें बहुत ही ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी अपडेट है और ये अपडेट अभी अभी अपडेट होकर आई है।